फडारी जो की अपने डिजाइन, स्पीड और प्रिमियम प्रोड़क्ट के लिए पूरे दुनिया में जाने जाती है बला इस कमपनी को कौन नहीं जानता फडारी कमपनी को एंजो फडारी ने 1947 में फॉर्म किया था तो कार्ड को हर जगह लार्ज स्केल में फैक्टरी में नहीं मैनुफैक्टर किया जाता था बलकि कई जगह कार्ड को लोकली छोटे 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 वर्कसॉप में इंजीनियर्स के थ्रू बनाया जाता था वैसा ही एक वर्क्सॉप इटली के मोडेना में अलफर्ड फडारी ओन करते थे और उस वर्क्सॉप में हेल्प के लिए अलफर्ड कभी-कभी अपने बेटे एंजो को भी बुला लेते थे तो एंजो को वहीं से बचपन से ही कार्स के लिए क्यूडो सेटी थी और बहुत छोटे एट से ही कार रेस उन्हें बहुत ही ज़्यादा फैसिनेटिंग लगते थी और वो हमेशा से बड़े होकर रेसिंग ड्राइवर बनना चाहते थे पर वर्ल्ड वार वन की वज़ा से उन्हें और उनकी फैमिली को इटालियन आर्मी जोइन करनी पड़ी और 1916 में वाइड स्प्रेड इटालियन फ्लू की वज़ा से एंजो फरारी के फादर और उनके ब्रदर की डित हो गई और उसके साथ ही वर्क्सॉप का फैमिली बिज इनस में बंद हो गया और 1918 में आर्मी में एंजो के पूर हिल्थ को देखते हुए उन्हें भी डिस्चार्ज कर दिया गया उसके बाद जौब के लिए एंजो ने फियेट में अपलाई किया पर वहां उन्हें जौब नहीं मिली आखिर कार एंजो को CMN जो की मिलान की एक का कार मैनुफेक्चरर कमपनी थी वहां उन्हें टेस्ट ड्राइवर की जौब मिल गई उस कमपनी में पुडाने ट्रक की बॉड़ी से छोटे पैसंजर कार बनाय जाते थे कुछ दिनों बाद एंजो के कार्स में पैसन को देखते हुए कमपनी ने एंजो को रेस कार ड्राइ के रेसिंग डिपार्टमेंट में एज रेसिंग ड्राइवर जौइन किया और वहां उन्होंने 41 ड्रेस में पार्टिसिपेट किया और 41 में से उन्होंने 11 ड्रेस जीते तो बी वेड़ी स्पेसिफिक एंजो ने बहुत ही जादा कॉंपेटेटिव और डिफिकल्ट ड्रेस जीता जिसने सभी को बहुत ही जादा सर्प्राइज कर दिया 1929 में एंजो फडारी ने अपनी एक रेसिंग टीम अलफा रोमियो के अंदर ही बनाई जिसका नाम उन्होंने स्कुडेरिया फडारी रखा और एंजो के नाम के कारण बहुत सारे एक्सपीरियंस ड्राइवर ज 1938 में अलफा रोमियो ने स्कुडेरियो फडारी को अपनी कमपणी से हटा दिया और अपनी खुद की ही टीम बनाई जहां एक साल के लिए एंजो ने मैनेजर के पोश्ट पे काम किया और फाइनली 1939 में एंजो फडारी ने उस कमपणी को छोड़ दिया और एक नई कमपणी इस्टार्ट की जो की आटो एवियो कोस्ट्रोजीनी थी एंजो को अलफा रोमियो छोड़ने के पैसे तो मिले पर उसमें एक कंडिशन थी कि एंजो अलफा रोमियो के साथ डारेक्ट ली चार साल तक कंपीट नहीं करेंगे फिर उस टाइम एंजो के कमपणी गौवर्में design और manufacture हुई थी और इसमें Fiat की 8 cylindrical engine लगी थी पर World War 2 की वज़े से एंजो को factory छोड़ना पड़ा क्योंकि वहाँ bombing हो रही थी पर Alpha Romeo के साथ contract खतम होने के बाद 1947 में एंजो ने Ferrari 125S launch की जो Ferrari के brand के अंदर first car थी और इसमें Ferrari ने अपने V-shaped 6 cylindrical engine लगाई थी जो Ferrari के engineers ने खुद develop किया था ये Ferrari के second world war के बाद बनने वाली maximum cars की core engine रही 1948 में company ने Ferrari 125S का successor Ferrari 166 launch की और ये car company की first international hit हुई Ferrari की first victory 1952 में हुई जब Alberto Ascari Formula One race को Ferrari drive करते हुए जी थे और 1953 में भी Ferrari ने दो बार एक ही रो में race को जीता और सबको बता दिया अगर किसी को भी race जीतनी है तो पहले उन्हें Ferrari को हडाना होगा Ferrari ने फिर 1957 में Ferrari 250 testa rosa launch किया जो company के victory को maintain रखी और 1958, 1960 और 1961 की championship जितवाई पर 1960 फरारी के लिए बिल्कुल perfect नहीं था क्योंकि एंजो ने अपनी wife Laura को Ferrari के manager की post पे appoint किया था पर company के senior employee इससे खुस नहीं थे और एंजो के पास एक लेटर भेजी गई जिसमें 9 senior employee ने sign किया था और वो एंजो के wife Laura की resignation के demand कर रहे थे पर एंजो ने उन्हें ही fire कर दिया ये Ferrari के लिए बहुत ही बड़ी talent की loss थी और इसे Ferrari की history में the great walkout के बोला जाता है और पिछले दो साल में ही Ferrari के चार driver की death हुई थी तो वो time Ferrari के लिए ठीक नहीं था और एंजो Ferrari ने इसे देखते हुए तुरंत पुराने senior employees के place को fill करने के लिए new और fresh talented engineer को recruit कर दिया और उन्होंने मिलकर एक beauty piece Ferrari 250 GTO को launch किया और इसके मात्र 39 cars हैं produce हुए ये car लगतार 3 वार World Sports Car Championship जी थी और जो भी Ferrari 250 GTO बची थी वो बहुत ही ज्यादा valuable हो गई Ferrari ने फिर इसकी successor Ferrari 275 और Ferrari Daytona launch की जिसने Ferrari को world के best car manufacturer में सामिल कर दिया और लोगों की वर्थी demand को fulfill करने के लिए Ferrari को अपने company का 50% stakes Fiat को sell करना पड़ा वहां से Ferrari को काफी पैसे मिले और एंजो market में एक cheaper racing car लाना चाहते थी जो ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके पर एंजो Ferrari Ferrari company की luxury tag को sacrifice नहीं करना चाहते थे इसलिए उन्होंने नई car company start की और उस company का नाम डीनू रखा जो की उनके first run के honor में था जिसकी 10 साल पहले muscular rigid से death हो गई थी Ferrari ने फिर 1984 में testa rosa launch किया जो की सुनने में तो Ferrari की testa rosa की successor थी पर इसमें spelling में कुछ difference था एंजो की 1987 में Ferrari F40 को launch करने के बाद एंजो की 1988 में death हो गई एंजो की death के बाद company का 50% ownership पियरो Ferrari के पास चला गया जो एंजो का second son था और जिसमें से 40% पियरो ने Fiat को undisclosed amount में sell कर दिया और बदले में वो Ferrari का vice president बन गया और अब Fiat के पास Ferrari का 90% ownership हो चुका था 1990 से अब तक Ferrari हमेशा बहुत ही expensive और experienced driver के साथ deal sign करती रही है और Ferrari ने कुछ drivers को तो 50 million dollar पर year तक पे किया है जिसकी वज़े से Ferrari को racing में बहुत ही ज़्यादा fame और respect मिली है Ferrari 2002 में Enjo Ferrari के tribute में Ferrari Enjo को market में introduce किया और अभी 2013 में Ferrari ने love Ferrari एक stunning design के साथ launch किया जिसकी price 1.4 million dollar है और इस car की math 499 piece ही built हुई है और फिर जनवरी 2016 में Fiat ने Ferrari की IPO की ताकि वो और अच्छी तरह expansion कर सके और Ferrari की IPO बहुत ही अच्छी रही Ferrari company के ये बहुत ही ज़्यादा खास बात है कि वो बहुत ही कम quantity में car बनाती है और उन car के premium होने की वज़े से वो बहुत ही जल्दी और ज़्यादा price में sell हो जाती है और Ferrari ऐसे ही किसी को भी car sell नहीं करती क्योंकि Ferrari ये चाहता है कि उनकी car एक status symbol को represent करें और वो उन्ही customers को car sell करती है जो लोग बहुत ही ज़्यादा reputed होते हैं और Ferrari की special edition car लेना तो और वे ज़्यादा मुश्किल है क्योंकि एक तो वो बहुत ही कम quantity में manufacture होती है और Ferrari special edition car उन्ही customers को देती हैं जो Ferrari के पहले से ही customer रह चुके हैं तो Ferrari की car होना अपने आप में ही एक status symbol है तो ये थी एंजो Ferrari की Ferrari start करने से अब तक की पूरी journey तो उमीद है इस वीडियो में आपको कुछ जानने को मिला होगा तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए take care